नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिमालया के septilin tablet के बारे में। जैसे कि फ्रेंड्स, इसके उपयोग सर्दी, खांसी, जुकाम लगातार होने पर यूज़ किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन-कौन सा समस्याओं में आप इस हिमालया के septilin tablet को उपयोग कर पाएंगे। यदि आपने अभी तक medicine with Swaraj YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इसके ऊपर यूज़ किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, इसमें है गुदुची, आमलकी, शिगरू। इसके अलावा भी फ्रेंड्स सात से आठ प्रकार इंग्रेडिएंट्स इस हिमालया के septilin tablet में उपयोग किए गए हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स 60 tablet की एक बॉटल पैकिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसका M R P hundred and sixty five rupees है। और फ्रेंड्स, इसका जो एम आर पी है वो समय के साथ कम ज़्यादा होते रहते हैं। आइए जान लेते हैं कौन-कौन सा कंडीशनों में आप इस हिमालया के septilin tablet को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों, इसके उपयोग लगातार सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा भी छींके आना, एलर्जिक समस्या, यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, पेशाब करते वक्त जलन या फिर रुक रुक कर होना, टॉन्सिलाइटिस, गले में सूजन या फिर दर्द होना, टाइफाइड बुखार, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए भी इस हिमालया के septilin tablet के यूज़ किए जाते हैं। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति सुबह एक गोली तथा शाम एक गोली दिन में दो बार ले पाएंगे। और फ्रेंड्स, इस tablet को आप खाना खाने के बाद कंज्यूम करें। अभी जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आप इस हिमालया के septilin tablet को लेते हैं, क्या क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, ये एक आयुर्वेदिक दवाई है, इसके तो अभी तक साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिले हैं। बाई दफ़ा आपको इस हिमालया के septilin tablet को उपयोग करने के बाद किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, इस tablet को आप लेना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से परामर्श करें। उम्मीद करता हूँ आपको हिमालया के septilin tablet के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.